शीतल अती शीतल अती सुन्दर वाता वरण तबस्या पूर्ण करके लोटाई संग्या स्वामी आप मुझे छाया कहके पुकारे स्वामी वस्तव में मैं संग्या की छाया हूं किन्तु शाम वरण की अतिरिक्त हमें तो तनिक भी अंतर दिखाई नहीं पड़ता संग्या हो अथ्वा छाया क्या अंतर है अंतर है स्वामी अब मेरे हिर्दय में जगदीश्वर भगवान विश्णों के क्रिपा से आपके प्रती प्रेम समर्पन और भक्ति के अतिरिक्त और कुछ भी नहीं है बीती स्मृती और कडवाहट को भुलाने के लिए आप मुझी नए नाम से पुकारें चाया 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 हम दोनों की प्रेम रस्थारा से सुर्य लोग का वातावरत अधिक प्रफुलित हो जाएगा हमारे प्रेम से जीवन के नविन सत्य की कलपन साकार हो उठेगी तुमारे स्वभाव का यह अंतर देखकर हम अत्यन प्रसन हुए चाया स्वामी जिस प्रेम और समर्पन के हम आकांशी थे वो हमें प्राप्थ हो गया आउ चाया हमारे प्रेम से शून मिर्दै को अपने निर्मल प्रीच से भर दो स्वामी चाया भोले नाथ में सूरे देव तथा शनी देव के मध्य भयानक द्वेश की जो कथा देवी पार्वती को सुनानी आरंब की थी उसके अंतरगत सूरी और चाया का प्रेम खनिष्ट होता गया भगवान विश्णू की इच्छा मात्र से संभव हुए सूरी देव और देवी चाया के मिलन के परणाम सरूप शनी देव और देवी तप्ती का जन्म हुआ पुत्रशनी पुत्री तप्ती मेरे समीपाओं राम माती पुत्रशनी कहां भ्रमन करते रहते हों कभी भी अपने माता की समीप नहीं आते माते मैं आकाश में एक और खड़ा अपने पुझ्य पिता श्री के निरंता भ्रमन करते रत को देखता रहता हूं वे समस्तक रहों को बल और तेज प्रदान करते हैं माते हाँ पुत्र तुम्हारे पिता संसार के संमुक अपनी कर्तव्य निष्ठा का आदर्श है संसार की भाती तुम्हें भी अपनी कर्तव्य निष्ठा की शिक्षा उनसे प्राप्ट करना अवश्यक है नहीं माते मैं क्षमा के साथ कहने का इच्छुक हूँ कि मेरे पुझ्य पिता श्री मेरी घोर उपेक्षा करते हैं अर्थाथ? कि जब मेरे शनी लोग को तेज प्रदान करने की बारी आती है तब पिता श्री उपेक्षा से अपना मू घुमा लेते हैं इसी कारण माते शनी लोग में अंधकार है मातें मेरे पिता का मेरे परती ऐसा विवार के हो मातें राता श्री सत्त केह रहे हैं माते क्या ये पिता श्री का शनी लोग के प्रती अणय नहीं है मुझे स्वामी की तुम्हारे प्रती उपेख्षा का आभास है पुत्र किन्तु कारण समझ में नहीं आता वे मेरे पुत्र के प्रती उपेख्षा का व्यवहार क्यों करते हैं मेरे साथ भी ऐसा ही है माते पिता श्री ने मुझे भी कभी पिता का प्रेम प्रधान नहीं किया मेरे भी समझ में नहीं आता इग्रैपती के स्थान पर प्रतश्टित रहते हुए भी पिता श्री सब के प्रती समान विवार क्यों नहीं करते कताचित वे मेरे शक्ती से भाईबित रहते हैं शनी इसका कारण तुम्हारा सौभाव है तुम अपने तेजस्वी पिता को भैवीत बताने का दुस्साहस करते हो किसी के प्रतित तुम्हारे मन में पूच्ज भाव नहीं है क्या देवराज इंद्र देव गुरु ब्रहस्पती को तुम सम्मान की दृष्ची से देखते हो अपने समान ग्रहों के साथ भी तुम्हारा व्यवार महित्रिपूर नहीं है तुम अपने आपको हर एक से श्रेष्ट प्राक्रमी और शक्तिशाली समझते हो सत्य को सुनकर उत्तेजित्ता हो शनी तुम जम सही एंकारी और साथ-साथ उड़ंड भी हो मेरे बार-बार समझाने पर भी तुम विनम्र होने को प्रस्तुत नहीं ऐसी स्थिती में तुम हमसे प्रेम पूर्ण विवहार की आशाकर भी कैसे सकते हो किसी से कुछ प्राप करने के लिए जुकना पड़ता है जुकना मेरा सोभाव नहीं है पिताश्री तो ऐसे उड़ंडों को शक्ती और तेश प्रदान करना मेरा कर्तव्य नहीं है स्वामी स्वामी शनिदेव को इस प्रकार प्रताडित करना अनुचित है उचित और अनुचित का भेत मुझे भली भाती ग्याद है मुझे शिक्षा देने का दुस्साहस ना करो पिताश्री आप अपने मर्यादाओं का उलंकान करके मुझे विद्रों के लिए विवश्च कर रहे हैं पिताश्री मुझे भली भाती क्या थै या अपने मेरी माता चाया मुझे और मेरी बहन तप्ति को कभी सच्चा प्रेम प्रदान नहीं किया शनी सत्य को सुनकर तेजित की हुए क्या यह सत्य नहीं कि जब जब मेरी माता चाया ने आपके प्रति प्रेम और समर्पन की भावना प्रस्तुत की तब तब आपने यम्यमी की माता संग्या का स्मरण किया यह सत्य है मिध्य आरोप है तुम्हारी कोई भी विवाता नहीं है यही संग्या है यही च्छाया है शनी इस भ्रह्म को रिदे से निकाल दो शनी यह भ्रह्म तुम्हारे पतन का कारण बन सकता है आप सत्य को छिपा रहे हैं पिता श्री यह कितनी लज्जा की बात है कि समस्त संसार को सत्य से प्रकाशित करने वाले सूर्य देव स्वयम असत्य क्यांदकार में डूबे हुए हैं अपने पिता का पान करने वाले दुष्ट लज्ज तेरा होना आवशक है तो सूर्य लोक में रहने के योग की नहीं है हम तेरा मुख भी देखने के इस शुक नहीं है शीग्र ओजल होजा हमारी दृष्ट से आप ये क्या कह रहें स्वामी पिता की संपती पर पुत्र का अधिकार होता है ऐसे दुष्ट दुष्ट सहसी और एहंकारी पुत्र का कोई अधिकार नहीं होता आप मेरे पुत्र के प्रति अन्याय कर रहे हैं ऐसे दुष्ट अन्याय की भाशा ही समझते हैं इनसे याचना करने के अवशक्ता नहीं है माते अब मैं भी अपमान सहन कर सूर्य लोग में एक बल भी रहूंगा इनके साथ रहना अपने आपको अत्मान और प्रताणना में ढखेलने के समान होगा किन्तु सूर्य के प्रकाश के बिना मुक्ती भी तो नहीं शनी लोक में तो मुक्ती है हाँ, तुम उसी अंधकार पूर्ण वातावरण में रहने के योग्यो हो तो आप भी इस पर सुर्ण लिजे पिताश्री, मैं भी भ्राताश्री के साथ सुर्य लोक का त्याग कर दूँगी इसके लिए मैं तुम्हें धन्यवाद दूँगा तुम्हारे रिदे की कुरूरता भी शनी के समान ही है यदि आप मेरे पुत्र और पुत्री को अपमानित करके शुर्य लोक से निकाल रहे है तो मुझसे प्रेम और आदर की अपेश्या कैसे कर सकते है मादे यदि आपके मन में हम दोनों के प्रती रेश भर भी इसने शेश है तो अपमान के इस वातावरन से निकल चलो मादे मैं स्वयम तुमको सुर्य लोक लोटने के लिए मनाने नहीं गया था तुम भी इंदुष्टों के साथ जाना चाहती हो तो सुष्छा से जा सकती हो आप रसन्न होकर हमारे साथ रहना और भी अधिक कश्ट देगा माते तुम्हें हमारी शपत और सुर्य लोग का त्याक करो और चलो हमारे साथ अभी हमारे लिए सुर्य लोग नहीं शत्रु लोग बन चुका है माते चलो चलो माते इस शत्रु लोग में अब एक पल भी रहना अजमभव है माते आए अनंद के परम पावन अफसर पर अश्रु मत भाव परतंत्रता के बंधन को काट कर स्वतंत्र वातावरन में श्वास ले रहे हैं आज तो हम शत्रु के बंधन से मुक्त हुआ है माते शनी तुम्हारे पिता तुम्हारे शत्रु नहीं है उन्होंने तुम्हें जीवन दिया है जीवन जीने के स्वतंत्रला प्रलान की है उन्ह अप्मानित करने के योग ही है देवी छाया उस अहंकारी सूरी के साथ किसी की भी नहीं बनती सभी के साथ अनबन रहती है जैसे शनीडेव के साथ हुई है रहू तुम यहां इस समय उचित आऊसर पर उचित बात कहने के लिए ही मैं सनसार में विख्ञात हूँ तुम्हारे पिता सूरी देव की तुम्हारे प्रती शत्रुता मैं जन्म से निहारता आ रहा हूँ मुझे ग्याद था शनिदेव कि तुम्हारे जैसा गारोशाली ग्रह उस अंकारी सूरिदेव के साथ अधिक समय तक नहीं रह सकता वो पक पक पर तुम्हें अपमानित कर रहा था बुद्धी हिंड राहू तु मेरे महान पती को तुम्हारे उस स्रेश्च पती को ग्रस कर मैं उसके तेज को खंडित कर देता हूँ स्रेश्च वो है या मैं सत्य कहें शनिदेव क्या तुम भी अपनी माता का समर्थन करते हो कदाव भी नहीं रहू मुझे भली भाती ग्यात है कि मेरे पिता के कुटीलता पुरुन संकेत के कारण ही समुद्र मंथन में निकले अमरित को पीते समे विश्डू ने अपने चक्र सुदर्शन से तुम्हारे मस्तक को काट ढाला था अपने पिता के कुटील कुकृतियों पर मुझे तुमसे सहन भूती है रहू तो असे हम इस स्वतंत्र वायू को साक्षी मान कर ये प्रतिज्या करते हैं कि हम मित्र हुए सदा एक दूसरे की साहता करेंगे और दुष्च देवताओं के हर प्रयास को विफल कर देंगे मुझे तुम्हारी मित्रता स्विकार है रहू सुर्य के देज को ग्रास कर खंडित करने वाला मेरा मित्र बने ये मेरे लिए गौरव की बात है अपने अहंकारी पिता सूर्य देव से वित्रोह करने पर मेरी बधाई स्विकार करें मित्र शनी देव आपकी जय हो मेरे साथ चल कर शनी लोग में निवास करो सत्य तो यह है कि केवल तुम्हारे प्रेम के कारण मैं आज तक बेना इच्छा के सूरी लोग में रहता रहा कि अपको अब प्रेक्त पड़े शनी लोग में हम तीन रहेंगे मां चलीए शनी देब जयाँ आश्चे रहे पिडित कश्ट दायक स्वर के साथ साथ ये जय ये कार भी सुनाई दे रही है पुत्र शनी ये स्वर किन के हैं और इन्हें कश्ट क्यों दिया जा रहा है माते आप ही बताएं कि ये स्वर किसके हो सकते हैं तब ती तुम ही बताओं इन्हें कश्ट क्यों दिया जा रहा है कि यदि हम बता पाते तो ये प्रश्ण करते ही क्यों हां माते पीडा के ऐसे करुण स्वर हमने आज से पूर्व नहीं सुने आप ही बताएं ब्राता श्री पीडा से उब्रे ये समस्त स्वर उन दुष्ट आत्माओं के हैं जो मेरे द्वारा रचित विश्व में अपनी दुष्कर्मों का फल भुगत रहे हैं हम कुछ संजे नहीं ब्राता श्री तब ती कि Mire द्वारा रचित शनी संसार के विवस्था क्यानुसर हर जीव को जीवन में कूछ समय में चली देव के इच्छा से विताना ही पड़ेगा हाहाघा handle नीजदा हर जीव का अर्थ अत्यादिक भयानक है माते इससे साधारन मानव जीव जन्तु देवताधेत अध्वा त्रीदेव भी मुक्त नहीं है किन्तु इन्हें कब तक ऐसा नारकिय जीवन जीना पड़ेगा जब तक जीव अपने कर्म फल भोक कर मुक्त नहीं हो जाते तब तक धैया और साड़े साथी उन्हें पीडित करते रहेंगे मैं उनसे तुम्हारा परीचे करवाता हूं धैया साड़े साथी आग्या कर्मों के अनुसार फल देने वाले सनी देव आग्या मेरी माता और मेरी बहन का स्वागत करो शनी देव की पुझे माता स्री एवं प्रिये बहन स्री की जै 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 पुत्र शनी धैया साड़े साथी ये तुमारे कौन हैं ये दोनों मेरी च्छा मात्र से जन्म लेने वाले हैं माते ये संसार इनसे शनी देव की पनोती के रूप में परिचित हैं ये डैया किसी भी जीव का जीवन चक्र धाई वर्ष तक मेरी इच्छा से संचालित करता है और ये साड़े साथी साड़े साथ वर्ष तक हाँ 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 तिन्तु तुम्हार शनी लोग तृदेवों की श्रिष्टी से भिन्न है शनी आ माते तृदेवों की श्रिष्टी से हमारा ये शनी संसार औरन त्या भिन्न है यहाँ तृदेव अथ्वा सूर्य जैसी शक्ति भी हस्तक शेप नहीं कर सकती माते हैं यहां चनी देव के इच्छा का शाशन है चनी देव द्वारा निर्मित न्याय दिवस्ता है इन्हें अकारण पीडित क्यों किया जा रहा है पूत्र इन पर प्रहार आकारण ही नहीं किया जा रहा आप इनकी दृष्टता से परिचित नहीं है दृष्टता केसी पूत्र इन प्राणियों ने अपने जीवन में शनी की दशा आने पर कर्म करना ही छोड़ दिया माते और शनी देव को दोश देना प्रारंब कर दिया कि ऐसा क्यों पुत्र शनी देव के भय के कारण माते यह मुर्ख समझते हैं कि शनी की दशा जीवन चक्र में आने पर सर्वनाश होगा क्या यह सत्य है भ्राताश्री असत्य गोल असत्य कर्म की पूजा करने वालों पर शनी देव कदापी रुष्ट नहीं होते अपे तू शनी देव उन्हें सफलता के शिखर पर पहुचा देते हैं किन्तु यह मुर्ख शनी देव की महानता से परिचित होने के इच्छु की नहीं है इसे कारण ने इतने भयानक अत्याचारों का सामना करना पड़ रहा है हुआ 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 ही इस वाद्वरन में रहपाँगी शानी ज äम्न यहां रह पाँगी ने पाँगी टेनल ऊटक न चूड़कर माति नहीं अmanuel कts इसकी अत्रुक हमें किसी कार्ष्रे नहीं है मातल तर जगत की बूलाधार जगदिश्वर विश्णु का त्व आश्रे है हाद मुझे छोड़कर मत जाओ माते लोटाओ असंभव पुत्र असंभव माते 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 मुझे छोड़के ना जाओ माते माते मुझे छोड़के ना जाओ माते मुझे छोड़के ना जाओ माते मुझे छोड़के ना जाओ माते माते, मुझे छोड़के ना जाओ माते, माते देखे सूर्यदेव, देखे, अपनी निश्चुर्ता का परिणाम देखे, मेरी माता और मेरी बहन, मेरे देखते ही देखते, नजाने कहां विलीन हो गई, अब यहां कदा पी नहीं आएंगी, कदा पी नहीं सूर्यदेव, और इसके उत्तर दाई, आप हैं आप, के वलाप, भाई, शनी देव, आपको इस दुश्कृत्य के लिए, कदा पे खिशमा नहीं करूंगा, कदा पी नहीं सूर्यदेव, कदा पी नहीं ओम अधित्याय नमः, ओम अधित्याय नमः, ओम हर्यों मेरे अपराधों को ख्षमा करते हुए, मुझ अभागन पर दया करने, आप प्रकट हुए स्वामी, मैं धन्य हुई, मैं धन्य हुई, तुम्हारी तपस्या से मैं प्रसन हुआ देवी संग्या, अपनी इच्छा अनुसार वर्दान मांगो आपके परम पावन प्रेम के अतिरिक्त, मुझे और किसी वर्दान की अवशक्त नहीं है स्वामी प्रिये, इतनी लंबी तपस्या की पस्चात, वर्दान को प्रात करना तुम्हारा मूल अधिकार है, यदि जब तब वरत के फलसरूप वर्दान ना मिले, तो भविश्यों भला कौन इसका पालन करेगा? अपने कल्यान का कोई भी निश्चत वर्दान तुम्हें हमसे पाना ही होगा स्वामी, यदि वास्तव में आप मेरे कल्यान का वर्दान देने के इच्छुख है, तो ऐसा वर्दान दे के आज के पस्चात, आपकी ये चरण डासी संग्या कभी आपके चरणों से दूर न रहे आज के पस्चात, तुम सदा मेरे हिर्दय की स्वामीनी बन के रहोगी प्रिये इस प्रकार, अपने तेजस्वे पिता सूर्य देव के विरुद, शनी देव की शत्रुता स्थाई हो गई इनकी चरण शत्रुता का एक कारण ये भी है कि शनी देव अपनी तामसी वृत्यों का त्याग नहीं कर सकते ये इनकी अस्तित्व का अंग बन गया है किन्तु स्वामी शनी जैसे महाहटी के सम्मुक इस किन्तु परिंतु का कोई लाब नहीं देवी याथ होने पर भी इस सत्य को स्विकार करने के शनी देवी चुक नहीं है कि वे जिस संग्या को अपनी विमाता समझ रहे हैं उसी में उनकी विलीन माता छाया समय हुई है स्वामी आप तो देवाधी देव हैं आप स्वैम शनी देव के मन से इस ब्रह्म को समाप करवाकर पिता पुत्र की मित्रता क्यों नहीं करवा देते शनी देव का हिदे परिवर्तन असंभव है देवी पार्वती बालक पन में ही उसके हिर्दे में अपने पिता सूर्य देव के प्रती द्वेश स्थाई हो गया संग्रक्षन और स्रेश्ट संसकारों के आभाव में पले इस बालक के मन से इर्शा वेश मिध्या यहिंकार कभी समात नहीं होंगे अर्थाथ is के दापुत्र को ये शत्रुता का कोई अंत नहीं है तो क्या इस रिष्टी के अंत तक शनीदेव सभी का अहित ही करते रहेंगी शनी देव हर एक का अहित ही करते हैं ये कहते ना ही पर्याप्त नहीं होगा देवी अर्थात अर्थात अपने पिदा के घोर शत्रू शनी देव अनेकों के परमित्र भी है मित्र शुक्राचारे और रहु जैसों का ना नहीं देवी संसार में कर्म की पूजा तथा स्रेश्ट कर्म करने वालों को शनी देव की महान क्रिपा प्राप्त होती है आश्यरे चिकित नहों देवी स्रिष्टी संतुलन के लिए जितनी आविशक्ता सूर्य देव की है उतनी ही आविशक्ता शनी देव की भी है अर्था पिता पुत्र की इस घोर शत्रुता को नियंता की सहमती प्राप्थ है नियंता की इच्छा के बिना इस संसार का एक भी कंड इधर से उधर हो सकता है क्या अब सब कुछ ग्यात होने पर अपनी जिग्यासाओं को विराम दो देवी और शनीदेव का भविष्य उन्हीं पर छोड़ दो नब सबस्बस्बस्बस् एंनमाशी जड़ाय, एंनु दूख शवै여 में दूख नी ठी चा एंन Si Rai उनमाशी दिभाय आप यहां आपके आश्रम में आज्या करें शनीदे पधारें यहां आज्या करने अथमा पधारने नहीं आया हूं देट गुरु शुक्राचारें अपे तू मैं तो यह ज्यात करने आया हूँ कि महादेव शिव के चपतप से आपको क्या प्राप हुआ क्या आपको मेरे उस बात पर विश्वास नहीं धेत्यकुर शुक्राचार कित्री देव एक दूसरे के विरुद्ध कदा पर नहीं जाएंगे प्रम्मा विश्णू की भाती शिव भी असुरों के हिप्चें तक नहीं धेलताओं के बक्ष पाती है दज्ट गुरु शुक्राचार इनकी प्रार्थना से आपको तविक्षी लाबना होगा यह आपकी प्रार्थना सुनकर भी नासुभिदी शनी देव शिव राधना करके मैं अपने पेता महरशी भ्रिगू के आदेश का पालन कर रहा था तो अपने पिता महरशी भ्रिगू के आदेश को भूलकर अपने हित के विशे में अपने ज्यान का दिकास करें धेत्य गुरु और नभागे धेत्यों के विशे में भी सोचें जो आपको धेत्य गुरु मानकर आपके निर्देश पर राश्रित हैं अब ध्यत्यों को नेत्रित्म आपको करना है ध्यत्य गुरुव आपको नहीं शनीदेव मैंने एक बार असुरों को उत्तेजित करके देख लिया है विया भागे बिना कारण ही प्रियवरत्वारा वित्यू को प्राप्त हुए और प्रियवरत्वा तुनिक भी अनिश्ट नहीं हुआ इसी कारण आप महादेव के जरन पकड़कर आगे बढ़ने के चुक हैं हाँ हाँ शनीदेव आपकी प्रतीक्षा का कभी भी अंत नहीं होगा देत्य गुरु शुक्राचार असुर्शक्ति पाताल में सोई पड़ी रहेगी और उसके शत्रू संपुर्ण विश्व पर एक छत्र राज्य करेंगे एक छत्रू ऐसी स्थिती में मेरा क्या करना उचित होगा शनीदेव पाताल लोग जाकर असुर्शक्ति को बुला जागरित करे धेत्य गुरू बुला जागरित करे इ देत्य गुरू अब समय आ गया है जब संसार का शासन असुर्श अपने हाथों में ले ले इसके लिए समस्ता सुर्शक्ति को केंद्रित और संगठित करें किंतू यह किंतू परंतू और सोज विजार का समय नहीं है देत्य गुरू अब शीक्र पाताल लोग की और जागो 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 जाग प्रियवरत से प्राप्त धयानक पराजे के सन्मुख तुमने सदा सदा के लिए प्रिज्वी पर ना अने का देड़ने कर लिया है। उठो असुर वीरो उठो असुर शत्रुओं को उनके कुकृत्यों का धंड दो अपने बस तक पर लगए पराजे के कलंक को अपनी शक्ति से पिटा दो उठो असुर वीरो उठो जागो अजित दक्ति दकटो असुर शक्ति प्रकटो असुरी शक्ति के प्रतीक सिहा शक्ति चलो असुरी शक्ति प्रकटो असुरी शक्ति प्रकटो अपने प्रयास में ध्यत्त गुरु शुक्रा चारे सफल हुए आप धन्य है ध्यत्य गुरु शुक्रा चारे आप धन्य है अब आपका कार समाप्त हुआ और मेरा कार अब मैं संगठित भैत्य शक्ति के विस्पोटक श्या बिंदू को वैकुंड ले जाकर सूर्य और देवताओं के आराध्य विश्ण को आहत करूंगा आहाँ चलो शाग दूग वैकुंड लोग चलो हाँ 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 दो दो हाँ हाँ